इस पौधे के तने पर ये क्या है कि इसकी ये छाल फट रही है, आप देखिए, और अंदर से ये लगभग गलने लगी है और इसकी जड़ से ये रोग है। ये देखिए आप इसको, और चारों तरफ से देख लीजिए ये क्या रोग है। अक्सर आपने देखा होगा कि इस तरह से छाल फटने लगती है या कभी-कभी इस पर एक बुरादा सा भी दिखाई देता है। अगर आपको बुरादा सा दिखाई देता है, ये जो ये छाल है ये इस तरह से ये हमारे कोई फंगस के कारण आया है और इसे हम तना कैंकर बोलते हैं। और अगर आपको अपने तने पर बुरादा दिखाई दे कहीं पर, तो समझ लीजिए कि इसकी अगली अवस्था है और वहाँ पर इसके अंदर एक छाल भक्षी कीट होता है, जिसे <clears throat> ये जो छाल भक्षी कीट होता है ये इसके अंदर घुस जाता है और एक सुरंग सी बनाता रहता है और उसका जो मल है वो बाहर बुरादे के रूप में दिखाई देता है। अक्सर आपने देखा होगा कि किसान भाई अपने पौधों के तनों पर एक पेंट लगाते हैं जो सफ़ेद होता है, हल्का नीलापन लिए होता है और उसे साल में दो बार लगाते हैं। वैसे तो अमरूद के पौधों पर ये इतना ज़रूरी नहीं है कि जितना ये आम के पौधों और आपके जो दूसरे पौधे होते हैं जैसे नींबू के पौधों पर है। नींबू के पौधे जब हम निराई गुड़ाई करते हैं या कोई इसमें कहीं पर नमी ज़्यादा बन जाए, फंगस आ जाती है, तो ये इसके तने को बहुत प्रभावित करती है और एक बार तना प्रभावित हो गया तो समझ लीजिए आपका पौधे को बचाना मुश्किल हो जाएगा। ये हम क्या चीज़ लगाते हैं, आज हम इसी बात पर चर्चा करें। किसान साथियों, मैं आपको एक छोटा सा पौधा और दिखाता हूँ।
पौधे को देखिए, यहाँ से ये इसमें एक निशान है, ये देखिए, ये यहाँ से कोई कटिंग हुई या घास वाले ने जो यहाँ पर एक सूट निकली होगी, जो एक शाखा निकल जाती है, उसको खींच दिया होगा। और जो कार्यकर्ता हैं वो कभी भी ये नहीं बताते कि मेरे से ये गलती हो गई, और उसका पता भी नहीं होता, उसने जानबूझकर नहीं किया है। तो यहाँ पर एक घाव बन जाता है। अगर इस घाव का समय रहते उपचार न किया गया तो आपका पौधा यहाँ से सूखना शुरू हो जाएगा और अंततः पौधा मर जाएगा। तो मैंने ये क्या पेस्ट लगाया और इसका क्या उपाय करना चाहिए, आज मैं आपको ये बताता हूँ।
साथियों, नींबू के पौधों के तनों पर आप साल में दो बार ये बोर्डो पेंट अवश्य लगाएं। मैं यहाँ बताना ये उचित समझूंगा कि बोर्डो पेस्ट और बोर्डो पेंट में थोड़ा फर्क होता है।
एक तो आपको बरसात शुरू होने से पहले ये उसके पौधों पर अवश्य करनी चाहिए, क्योंकि बरसात में हानिकारक कीड़े जो ज़मीन से निकलते हैं उनका बहुत प्रकोप होता है और कहीं भी कुछ अगर सफाई करते टाइम कहीं कुछ लग गया तो उससे तनों पर प्रभावित होते हैं। तो ये तनों की सुरक्षा के लिए बहुत ही ज़रूरी है और नींबू के पौधों में तो बहुत ही आवश्यक है। आपने देखा होगा कि आम की फसल लेने के बाद में या अक्टूबर के महीने में इन पर सभी जो किसान भाई हैं वो अपने पौधों पर बोर्डो पेस्ट कर देते हैं। ये बोर्डो पेस्ट क्या होता है, इस पर मेरी एक वीडियो भी है और मेरी Amazing Kisan वेबसाइट पर इस पर एक लेख भी पड़ा है और एक आई सी ए आर का बहुत अच्छा तीन पेज का डॉक्यूमेंट है। अगर उसे आप पढ़ लेंगे तो बहुत ही अच्छा रहेगा और मैं उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। इसका बहुत ही साधारण सा उपाय है। आप अगर आपको लग रहा है अपने पौधों की निरंतर देखभाल कीजिए और ये लग रहा है कि कहीं किसी पौधे में इस प्रकार का रोग है जो मैंने दिखाया है, तुरंत उस छाल को साफ करिए, तेज साफ चाकू से उसको साफ कर लीजिए और उसको साफ करने के बाद उस पर बोर्डो पेंट लगाएं। ये हुआ पहला काम। अगर उसमें कोई छाल भक्षी कीट घुस गया है तो उस छाल भक्षी कीट पर या तो आप उसे तार डालकर उस छेद को ढूंढिए, उस तार को साफ करिए, तार डालकर छेद साफ करिए और उसमें या तो केरोसिन ऑयल एक पिचकारी में लेकर केरोसिन ऑयल मार दीजिए और या क्लोरोपाइरोफास, जो भी दवाई आपको लगती है दोनों में से आसानी से मिल जाती है, उसको मार दीजिए और फिर उसको रुई से ढक दीजिए और ऊपर मिट्टी लगा दीजिए। तो जितना भी कीड़े हैं वो सब के सब जो छाल बक्सी कीट हैं अंदर घुस जाते हैं, वो सब के सब आपके मर जाएंगे।
ये जो बोर्डो पेंट
है ये किस प्रकार बनाते हैं मैं संक्षिप्त रूप में आपको बता देता हूँ। आपको लेना है एक किलो नीला थोथा यानी कॉपर सल्फेट और आपको लेना है एक किलो चूना। चूना आप बुझा हुआ भी ले सकते हैं, बिना बुझा भी ले सकते हैं। अगर आपने बिना बुझा चूना लिया है तो एक किलो चूने को पाँच लीटर पानी में प्लास्टिक की बाल्टी में, ध्यान रहे आपको यहाँ पर किसी भी धातु की बाल्टी नहीं लेनी है, उसका बर्तन नहीं लेना है, तो आप उसे रात को भिगोकर रख दीजिए और सुबह तक भीगा रहने दीजिए। जितनी भी उसमें से ऊर्जा है वो सब निकल जाएगी और ये चूना ठंडा हो जाएगा। इसी प्रकार जो नीला थोथा है एक किलो, उसको भी बहुत अच्छी तरह पीस लीजिए, जितना भी बारीक आप पीस सकते हैं, और उसको भी एक किलो नीला थोथा को पाँच लीटर पानी में प्लास्टिक की बाल्टी में भिगोकर रात भर रख दीजिए। सुबह को उठिए, डंडी से अच्छी तरह चलाइए, ये सुनिश्चित करें कि सब कुछ घुल गया है। और उन दोनों के पानी को एक तीसरी बाल्टी में इस प्रकार से धार मिलाते हुए डालिए दोनों को, कि दोनों मिलकर तीसरी बाल्टी में जाए। इस प्रकार आपका ये दस लीटर बोर्डो पेस्ट बन जाएगा। अब आपको क्या करना है कि अगर इसे पौधे के तने पे करना है तो आप इसमें दो सौ ग्राम एक सरेस आता है जो पापड़ी सी होती है, जिस तरह से सरसों की खली होती है या नीम की खली होती है, वो बाजार में मिलता है, वो चूना पोतने वाली जो दुकानें होती हैं उन पर मिल जाता है। उसको गर्म कर लीजिए, उसका लेप बना लीजिए और उसको फिर इसमें पानी में घोल दीजिए। अगर सरेस नहीं मिलता है तो दो सौ एम एल आप इसमें अलसी का तेल मिला लीजिए। अगर अलसी का तेल भी नहीं मिलता तो आप इसमें दो सौ से पाँच सौ एम एल सरसों का तेल मिला लीजिए। तेल इसमें एकदम से नहीं घुलता है, इसलिए तेल में साबुन का पानी या शैम्पू से पहले उसे घोल लें और उसके बाद इसमें मिलाएं। आप अगर लगता है कि थोड़ा पतला है तो इसमें चूने की मात्रा आप थोड़ी बढ़ा सकते हैं, जो बुझा हुआ चूना है उसको मिला सकते हैं। और आप देखेंगे कि ये मेरे जो पौधे हैं ये लगभग आ, मेरे को अमरूद पर नहीं करना था, कुछ ही पौधों पर करना था, चूँकि मेरा बच गया था इसलिए मैंने इन पर कर दिया। लेकिन करने से पहले एक ध्यान रखिए कि इसकी जो ये छाल है ना, ये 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 आपको उतारनी है, इस तरह से साफ करना है पहले इसको, नहीं तो ये पेंट सारा उतर जाएगा। तो आप इसको साफ कर लीजिए और फिर इस पर ये पेंट करिए। और ये देखिए इसको एक महीना हो गया। तो जितना भी तना कैंकर अगर कहीं होगा या कोई फंगस होगी, ये सबको ख़त्म करेगी और आपके पौधे स्वस्थ रहेंगे। किसान साथियों, इसे आदत डालिए कि साल में दो बार इसको अवश्य करें। एक बार आप इसको अक्टूबर के अंत में करें, पंद्रह अक्टूबर के बाद कर सकते हैं, और एक बार इसे जो बरसात शुरू होती है उससे पहले कर दीजिए, करीब पंद्रह बीस दिन पहले, यानी जून के मध्य में आप कर दीजिए, तो आपके पौधों में कोई भी रोग नहीं होगा। लगभग एक मीटर तक आप इसको कर सकते हैं। किसान साथियों, ये मुझे कुछ किसान भाइयों ने मैसेज भेजे थे कि आपके जो पौधे हैं उनमें एक पेंट लगा हुआ है, वो क्या चीज़ है, इसलिए मुझे आया कि आपको ये बताना चाहिए। और काफ़ी लोग ये भी पूछते हैं कि ये बोर्डो पेस्ट क्या होता है। आशा है आपको ये वीडियो आपके पौधों को स्वस्थ रखने में मदद करेगी। इसके साथ ही मैं विदा लेता हूँ। धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।